Glass Skin वाला Glow अब हमसे ज़ादा दूर नहीं है क्योंकि अब हमें वो सीक्रट पता चल गया है जिस से हम अपनी स्किन को बेदाग बना कर शीशे की तरह चमका सकते हैं अपने चहरे के कालेपन को दूर कर सकते हैं, अपने चहरे के ऊपर अगर dark patches हैं, उसको remove करके skin को bright बना सकते हैं अगर आप इसका regular इस्तेमाल करते हैं, तो ये आपकी skin को spotless, flawless तो बना रहा है, इसके असास आपके चहरे के ऊपर anti-aging का भी काम कर रहा है यानि कि ये आपकी skin की धेरो problems को solve करने के लिए अकेला ही सक्षम है तो इस खुबसूर सी remedy को त्यार करने के लिए हमें करना क्या है हमें अपने kitchen में जाना है इस remedy को त्यार करने में जो मैंने इसमें ingredients एड़ किये हैं वो सबी के सबी, आप सबी के किचर में बहुत ही असानी से मिल जाएंगे आपको बाहर से कुछ भी परचेज नहीं करना यानि की जीरो कोस्ट में आप अपनी स्किन के ऊपर हजार फेशिल जितना निखार लेकर आ सकते हो तो देरी की बिन बढ़ते हैं अपनी स्कूप सुरसी रैमिडी की तरफ इस रैमिडी को तियार करने से पहले आपको अपना एक छोटा सा इंट्रो दे दू मेरा नाम है सुनीता सैनी और इस चैनल का नाम है ब्यूटी विद नेचर बाय सुनीता सैनी आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है क्या हल चाल आप सब के आई होप आप सब लग खुश योंगे तो इस रैमिडी को तियार करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक चमच आलू का रस आपने आलू को कदुकश कर लेना है और उसका रस निचोड लेना है चाहे तो आप मेरी तरह हाज से इसका रस निचोड लेजीए या किसी कपड़े की हेल्प से या छन्ने की हेल्प से आपने आलू का रस अलग कर लेना है आलू के रस में bleach properties होती है यह हमारे रंग को साफ करता है skin tone को एक सार करता है यह हमारे skin के उपर anti aging का काम भी करता है अब मैं इसमें add करूँगी चोथाई चमच के करीब निम्बू का रस जिन लोगों को निम्बू सूट करता है वो यहाँ पर निम्बू का रस add करेंगे जिनको निम्बू सूट नहीं करता वो निम्बू के रस को skip कर दे वो यहाँ पर निम्बू के रस के जगा टमाटर का रस ले सकते हैं क्योंकि टमाटर के रस में vitamin C भर पूर होता है वो भी हमारे चहरे के दाग धबू को light करता है और जिन लोगों को निम्बू का रसूट करता है निम्बू के रस में तो bleach properties है ही यह हमारे चहरे के काले पन को दाग धबू को दूर करके skin को sportless, flawless बनाने में हमारी help करेगा ठीक है जी अब हम इसमें add करेंगे चोथाई चमच के करीब honey honey natural तेकी से हमारे skin को moisturize करेगा क्योंकि यह एक natural moisturizer है इसके अंदर antibacterial properties होती है इसलिए चहरे के उपर acne मुहासो को भी आने से रोपता है अब मैं इसमें add करूंगी चोथाई चमच के करीब नारियल का तेल याने की coconut oil friends अगर आपको नारियल का तेल सूट नहीं करता तो यहाँ पर आप एक capsule vitamin E oil का add कीजिए या चोथाई चमच के करीब जैतून का तेल या बादाम का तेल जो भी आपकी skin को सूट करें आप ओ ओ ओ इसमें जरूर add करें जिन लोगों की skin oily है वो यहाँ पर 3-4 बूंदे oil add करें लेकिन वो भी oil जरूर add करें क्योंकि यह जो oil होते हैं यह हमारे skin को nourish करते हैं हमारे skin को reach दिखाते हैं last में मैं इसमें add कर रही हूँ एक चमच गेहु का आटा गेहु का आटा हमारे skin के damage cells को rejuvenate करता है यह चहरे के कालेपन को दूर करता है यह चहरे के उपर अगर अंचाहे बाल है या black heads, white heads हैं तो उनको remove करने में भी हमारी help करता है लेकिन उसका method थोड़ा सा अलग हो जाता है तो चलिए मैं आपको वीडियो में बताती हूँ कर लेना है, remedy बनकर बिलकुल तयार है बट यह जो हमारा आलू का pulp बच गया था इसको हमने फेंका नहीं इसका भी इस्तेमाल हम अपनी remedy में करेंगे इससे हम अपने face के उपर scrub करेंगे इसके लिए हमें क्या करना है इस आलू के pulp में हमने add करना है चोथाई चमच के करीब निम्बू का रस अगर आपको निम्बू सूट नहीं करता तो आप यहांपर टमाटर का रस एड़ कर सकते हो अब मैं इसमें add करूंगी चोथाई चमच के करीब हल्दी अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी नहीं आप कीचन वाली हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हो लेकिन आपने उसकी quantity का ध्यान रखना है अगर आप कस्तूरी हल्दी ले रहे हो उसकी भी quantity का ध्यान रखना क्योंकि हल्दी आप चाहे कीचन वाली ले लीजिए या कस्तूरी ले ले लीजिए ये दोनों ही अपना बहुत ज़्यादा कलर छोड़ती हैं फेस यलो हो जाएगा अगर आपने क्वांटिटी का ध्यान नहीं रखा तो अब हमने मिक्स कर लेना है इसको अब हमने इस रेमिडी का इस्तेमाल करने से पहले अपने फेस को साफ जरूर करना है फ्रेंड्स मेरा फे का इस्तेमाल करने से पहले अपने फेस को अपने किसी फेवरेट फेस वो से साफ कर लीजिए कच्छे दूर से कर लीजे ग snaps गलाब जेल से कर लीजिए लेकिन फेस साफ करने की बाद ही आपने इस step और करना है तो फेस के ओपर एक्ने मुहां से निकलाएंगे या ब्लैक हैट्स वाइट्स होने लग जाएंगे स्किन की और भी प्रॉब्लम्स आ सकती है इसलिए पहले अपने फेस को साफ जरूर कीजिएगा ठीक है जी इस आलू के लच्छे से हम दो मिनट मसाज देंगे मसाज ब बहुत लाइट हैंड से देनी है इस तरह के से मसाज देनी है कि हमारा यह आलू के लच्छे हिले हमारी स्किन ना हिले बट अगर आप इसको स्क्रब की तरह इस्तेमाल करें प्रोपर स्क्रब तो आप इसके अंदर चावल का आठा जरूर एड कीजिए और इसका इस्तेमाल आपने हफते में सरफ एक ही बार करना है डेली नहीं करना क्योंकि स्क्रब डेली नहीं होता क्योंकि स्क्रब करने से हमारी स्किन एक्फॉलेट होती है चाहरे के उपर जो डेट स्किन होती है वो निकलने स्टार्ट हो जाती है एक दिन आपने अपने फेस के उपर स्क्रब क स्किन आई हुई है ना इंचे से वो भी छिल जाएगी और वो डैमेज हो जाएगी अगर वो एक बार डैमेज हो गई तो आप उपर से कुछ भी लगाते रहें आपकी स्किन जल्दी से ठीक नहीं होगी इसलिए प्लीज अपनी स्किन के साथ खेलवाड बिल्कुल मत करना कि हम डेली अपने से फेस के उपर स्क्रब करेंगे तो हमारे स्किन बहुत जल्दी खूबसूरत हो जाएगी नहीं बिल्कुल नहीं होगी बलकि और ज्यादा खराब हो जाएगी देखिए मुझे मसाज करते हुए दो मिनट हो गए थे फ्रेंड्स आप चाहो तो अपने फेस को वश कर सकते हो बट मैं वश नहीं कर रही अप पी अगर डारेक्ट लगाओगे तो बहुत अच्छी बात है अपने पूरे फेस के उपर अच्छे तरीके से मोटा मोटा फेस पैक लगाईए आप इसको डेली भी कर सकते हो अगर आपके फेस के उपर बहुत ज़्यादा चाहती हूँ कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजियेगा और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीस वीडियो को लाइक भी जरूर कीजियेगा और पास बने बैल आइकन को भी जरूर प्रैस कर लीजिए ताकि जब नई वीडियो डाले तो उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही असानी से मिल जाए और आप ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो का बेनिफिट उठा पाएं फ्रेंड्स और ये भी बताना बिलकुल ना भूलें कि आप कि सिटी से मेरी वीडियो देख रहे हो बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स मैंने अभी आपको बता दिया है कि इस रेमिडी का इस्तेमाल हर स्किन टाइप के लोग कर सकते हैं बस वो लोग इसका इस्तेमाल ना करें जिनको इसमें डाले किसी इंग्रेडियन्ट से अलर्जी है उनकी स्किन को नुकसान हो सकता है वरना ये हर किसी की स्किन के उपर गजब के रिजर्ट लेकर आएगा यू जरूर कीजिएगा और अपनी फीड़ बैक भी जरूर दीजिएगा कि आपकी स्किन के उपर इसने कैसे रिजर्ट दिखाए हैं देखिए friends face pack लग चुका है अब मैं आपको मिलती हूँ 10 मिनट के बाद अगर आप इस face pack को daily लगा रहे तो 10 मिनट इनफ है बट अगर आप इस face pack को हफते में 3 बार लगा रहे हो तो 15-20 मिनट आप इसको अपने face के उपर रख सकते हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अब मैं आपको मिलती हूँ 10 मिनट के बाद बहुत ही प्यारा result आता है friends यूजरूर करके देखिए और feedback भी जरूर दीजिए friends हाँ मैं आपको एक बात बताना भूल गई कि अगर आपके चेहरे के उपर अंचाहे बाल है तो आपने इसको लगाने के बाद जब यह semi dry हो जाएगा उस कर लीजिए आप regular अगर ऐसे करोगे तो आपके black heads बहुत ही जल्दी खातम होने लग जाएंगे और अगर आपके चेहरे के उपर अंचाहे बाल है तो आपने यहां से अपनी skin को पकड़ना है और वर direction में इस तरीके से massage देनी है इस से होगा यह कि आपके जो hairs हैं वो इस remedy मे and let with it start हो जाएंगे और धीरे धीरे वो जहडने start हो जाएंगे उतरने start हो जाएंगे लेकिन आपको थोड़ा patience रखना पड़ेगा क्योंकि यह जो बाल होते हैं यह कभी कोई तूट गया कभी कोई तूट गया इस तरीके से खातम होंगे सारे एकदम से खातम नहीं होंगे ल आपको दिखाते हैं इसका final result इसको wash करने के बाद result देखे skin कितनी ज़्यादा bright दिखाई दे रही है कितनी ज़्यादा shine दिखाई दे रही होगी आपको मेरे चहरे के उपर अब हमने अपने face को moisturize करना है अपने face को moisturize करने के लिए मैं अपनी बनाई cream डे रही हूँ friends amazing cream है अगर आपने इसको अभी नहीं बनाए तो जल्दी से बना लीजिए ये anti-aging से भरपूर है ये आपके चहरे के उपर glow भी लाएगी आपके चहरे को बूरा होने से भी बचाएगी इसके बहुत ही ज़्यादा amazing result है friends यूजरूर कीजिए तो feedback भी जरूर दीजिएगा कि आपकी skin के उपर इसने कैसे result दिखाएगा है मेरी skin के उपर तो बहुत ही खूबसूरत result आएगा है बहुत ही प्यारे देख सकते हूँ आप बहुत है